ओम गणेश हर हर महादेव सभी को जाई श्री कृष्छणा और उसी के साथ सभी को नंदा महुत्सव जनमास्टमी कृष्णा महुत्सव यह मतलब हम प्रैम से का नहा को जिस पी तरह से हम पूजीते हैं अब इस बार बहुत सारा कंफ्यूजन संदिय शंकाय है और इस विशाई पर बहुत लोगों ने हमें मैसेज इमेल किये है कि जनमाष्ट में कब है उस विशाई पर मैं वीडियो बना हूँ और इस प्रकार से मैंने मतलब सरली करन से वीडियो पूरा बनाया है सभी प्रकार के पंचांग हो मुहरत आदी गरम्त है सभी का अभ्यास करके सभी का शंचुदन करके और स्वयम निजी तोर से भी सारे स्थिती आदी देखकर फिर आज मैंने ये जो कंक्लूजन निकाला है शास्त्रों के अनुशार वो आज मैं सपष्ट रुप से सभी आपके मन के समदेह का समादान करने की कोशिश करूँ गा जैसे जनमाष्मी कब है या कृष्ण जनमाष्ट सव हम जीसे कहते हैं वह कब है या पारण समय क्या होगा निशित काल कब constitution निशित काल या निशित पूजा जो साधना की जाती है वह कब होगी और रोहीणी नक्षत्र का आरम कब होगा यह सारे विशय आज के इस वीडियो में आपको मैं समाधान करके बताने वाला हूँ अगर आपको यह विशय वीडियो पसंद आए सबसे ज्यादा शेर कीजिएगा लाइक कीजिएगा चैनल पर नई हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का इकोन विशय तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो सबसे बड़ा प्रशन है आप सभी के मन में अगर जैसे आप देख पास सकते हो इस स्क्रीन पे कि जनम अश्टमी 6 सितंबर बुदवार को है या 7 सितंबर गुरुवार को है तो सबसे पहले तो यह जानना जरूरी होता है 30 मिनिट से शुरू होकर दूसरे दिन अर्थात 7 सितंबर गुरुवार को शाम के या दोपहर के ही 4 बच कर 14 मिनिट पर यह तीथी समाप्त होगी कौन सी अश्टमी अब उसके पश्चात क्योंकि रोहिनी नक्षत्र में भगवान का जनमोत सव अवतरन हुआ था इस प्रिथ 30 मिनिट से दूसरे दिन साथ सितंबर सुबह 10 बजे तक रोहिनी नक्षत्र रहने वाला है अब एक और प्रशना के निशीत काल कब होगा यह बहुत ही उत्तम समय और बहुत ही महत्वा प्रण समय होता है तो निशीत काल का जो समय है वो रात के 12 बच कर 13 मिनिट से आरम होकर एक बजे तक रहेगा हम रात शब्द इसलिए मैं प्रयोग कर रहा हूँ क्योंकि यह मद्यरात्री है हम इसे सुबह भी कह सकते हैं 7 सितंबर की लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि 6 सितंबर की रातरी काल के 12 बच कर 13 मिनिट से आरम करके एक बजे तक निशीत काल रहेगा क्यों केवल 46 मिनिट का अर्थात 46 मिनिट का रहने वाला है अब उसके बाद जो एक और प्रशन है कि पारण कप करना होगा तो पारण का समय सुबह चे बचकर 14 मिनिट 7 सितंबर गुरुवार को ही होगा उस समय से आरम होगा तो आम शाम तक यहां कर सकते हो तिति की अनुसार कोई अगर अगेन मैं आपको इसी चीज को बहुत ही सरलता से अगर मैं कहूं या सुनाओ तो वो कैसे है वो सुनिये तो जो अश्टमी तिति है उसका आरम होगा 6 सितंबर दो पहर के 3 बचकर 38 मिनिट से शुरू होकर दूसरे दिन गुरुवार 7 सितंबर 4 बचकर 14 मिनिट दो पह होगा तो जो कुरुष्णा नंदोत्सव है कुरुष्णा जनमोत्सव या कुरुष्णा जनमाश्टमी जो अश्टमी तिति है वो राप्तरी काल के जैसे मैंने कहा कि जो राप्तरी काल का समय है 12 बचकर 13 मिनिट से आरम करके एक बचे तक होगा और उसी में यहारोहिनी नक शत्रका भी समावेश हो जाता है तो इस समय पर निशित काल की पूजा या साधना आधी हमें करनी चाहिए और उसी प्रकार से सुबह 7 सितंबर 6 बचकर 14 मिनिट से आरम करके पारण आप कर सकते हो तो कहने का ताथ पर यह है कि तारिक के अनुसार अगर हम देखे तो जो कृष सब्वान का जनमा हम उन्च सव मना सकते हैं तो कहने का तात्पर यह है कोई कन्फ्यूज मत हो यह सिधा और सलर्ल यही चीज़े के एक अश्टमी ठिथि का आरंब और अम्त देखा जाता है रोहिनी नक्षप्र का आरंब और देखा जाता है उसके अलावा निशित काल का ज आपने अभ्यास करके आपके सामने यह प्रस्तुत किया है फिर भी देश का अनुसार कभी-कभी क्षाई और वृद्धिती थी या कभी-कभी समय का एक अंतर होता है उस वज़े से कुछ अलग हो सकता है लेकिन अधिकतर यही जो टाइम जोन मैंने आपको यही जो हमारे मुझे कॉमेंट का उत्तर देने के लिए थोड़ा समय कम रहता है तो मैं कम देता हूँ लेकिन फिर भी मैं आपको अवश्य यह निश्चाई करता हूँ कि इस विश्य में कोई संबेह शंका अगर है आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कीजिगा अवश्य में उचीत उत् लेकिन हाँ अवश्य आने वाले इसी विश्य के ऊपर वीडियो देखना मत भूलिएगा क्योंकि काल रात्री महारात्री श्यदारोना मोहरात्री अर्थात जन्नमाष्ट में की रात्री साधना के लिए बहुत ही स्रेष्ट उच्चतम और उत्तम यह रात्री मानी गई है ब बहुत बहुत शुब कामनाए जाई श्री कृष्टना